सीयम योगी आदित नात आज जौन पूर दौरे पर हैं सीयम उमनास सेंग मेडिकल कॉलेज का निरक्षण कर निकले तो समाजवादी पार्टी का कायर करता काफिले के सामनी आखिया काले कप्रे दिखाय और अखिलेश यादव जिन्दाबाद के नारे लगाने लगा पुलिस ने हंगामा करने वाले चात्र नेता आशिश मुलायम को हिरासत में ले लिया है इसके बाद सीयम पुर्वान चल युनिवरस्टी पहुँचे और सभा को समबोधित किया जौनपुर में सीयम में 258 करोड रुपए की 90 परियोजनाओं का सिलानिया 26 का लोका अरपन किया इसके बाद उनका कारिक्रम गाजीपुर में है जौनपुर में सीयम योगी ने कहा कि विकास के लिए इमानदारी से काम किया जा रहा है प्रस्टाचार पिछली सरकार के जिन में था खुद के फायदे के लिए गुंडो गुर्कों को बढ़ावा देते थे उत्तर प्रदेश आज दंगा मुक्त प्रदेश है हमने तैक किया है कि कोई भरस्टाचार करेगा तो इसकी संपत्ती कुर्क कर गरीबों के विकास में लाया जाएगा सीयम ने कहा कि 2017 से पहले यूपी में विकास के नाम पर लोगों से चलावों होता था आज यूपी में अपराज्यों के लिए कोई भी जगा रही है आज 278 करोड रुपए की योजनाओं का लोकार प्रण और सिला नियास हो रहा है ये पर योजनाओं सिक्छास्वास पेजल आदी से चूड़ी है जिरो रिपोर्ट आईपेन